हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज हम बात करने जा रहे हैं CBSE ने जो है सिलेबस से कुछ चैप्टर्स को बाहर किया है। उसमें से कुछ चैप्टर्स आप देखेंगे Mughals के ऊपर हैं, cold war के ऊपर हैं, Urdu poem verses of Faiz, और भी बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जिनको CBSE ने 2022-23 के session यानी जो अभी चल रहा है उससे बाहर कर दिया है। यानी ये चैप्टर्स अब इस बार के एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, उनको सिलेबस से बाहर कर दिया गया है। तो देखिए कौन-कौन से ऐसे चैप्टर्स हैं, क्या वजह रही उनको बाहर करने की, क्या कहना है CBSE का, और देखिए जो कह सकते हैं शिक्षाविद हैं, एकेडमिशियन हैं, और या कह सकते हैं जो इतिहासकार हैं, वो इसके बारे में क्या मत रखते हैं, वो भी हम चर्चा करेंगे। और आखिर उनका जो क्रिटिक्स है, जो आलोचना की जा रही है, उसकी क्या वजह है, इन सब बातों पर हम जानेंगे। तो देखिए, हम बिना समय गवाए अपना वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो देखिए CBSE, देखिए सबसे पहले आपको CBSE की फुल फॉर्म पता होना ज़रूरी है। Central Board of Secondary Education has removed chapters dealing with the rise of Islamic empires in Afro-Asian territories. यानी कुछ चैप्टर्स को रिमूव किया गया है। उसमें जो चैप्टर्स हैं आप देखेंगे, सबसे पहले जो यहाँ पर नाम है rise of Islamic empires in Afro Asian territories, chronicles of Mughal courts, cold war and the industrial revolution from the history and political science syllabus of class 11th and 12th. तो ये सब चैप्टर्स रिमूव किए गए हैं, हम डिटेल्ड में इनके बारे में अब जानेंगे। The board has also officially declared that it will conduct only one board exam. देखिए अभी तक क्या हो रहा था पिछले दो साल से, कोविड की वजह से CBSE ने क्या किया था, टू एग्जाम प्रोसेस शुरू किया था, यानी दो बार एग्जाम होते थे क्योंकि पता नहीं कब वो कौन सा एग्जाम होगा नहीं होगा, तो एक एग्जाम के आधार पर मार्क्स दिए जाते थे। अभी उसको यहाँ पर क्या बंद कर दिया गया है क्योंकि अभी सब कुछ नॉर्मल चल रहा है। तो officially declare that it will conduct only one board exam for the 2022-23 batch. 2022-23 batch के लिए अभी केवल जो बोर्ड एग्जाम होगा वो साल में एक ही बार होगा। CBSE, which released the syllabus for 2022-23 session, has rationalized the coursework for students of class 9th to 12th by around 30% to reduce their burden. तो देखिए जी, उनका क्या कहना है कि हमने नाइन्थ ट्वेल्थ का जो सिलेबस है कम किया है, रेशनलाइज किया है, उस पर काफ़ी डिबेट हुई है, डिस्कशन हुआ है और हमने जो उस सिलेबस को उनके को 30% कम कर दिया, जिससे स्टूडेंट्स का बर्डन कम हो सके और उनको पढ़ने में ज़्यादा दिक्कत ना आए और आराम से वो एग्ज़ाम दे सकें। While the board has maintained that its rationalisation of the syllabus, देखिए जो हमने रैशनलाइजेशन किया है सिलेबस का वो किस आधार पे किया है, वो हमने किया है NCERT के रिकमेंडेशंस के आधार पर। यानी हम जो सिलेबस में कुछ भी चेंज करते हैं वो NCERT की रिकमेंडेशंस के आधार पर करते हैं। NCERT की फुल फॉर्म फिर आपको पता होनी चाहिए, National Council of Educational Research and Training. The translated x, अब देखिए हम बात करते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स, कौन-कौन से चैप्टर्स ऐसे हैं जो रिमूव किए गए हैं। हो सकता है कि इसमें कुछ दिन बाद आपको कंट्रोवर्सी भी देखने को मिले, लेकिन अभी हम बात करेंगे केवल उन चैप्टर्स की जो यहाँ से रिमूव किए गए हैं और उनका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। तो the translated extracts from two poems by Faiz Ahmad Faiz. देखिए फैज़ अहमद फैज़ जो हैं ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान मूल के, आप उनको नज़मकार बोल सकते हो, Urdu language के ये पोएट्स हैं। Under the religion, communalism and politics, communalism secular state, ये जो चैप्टर है इसके अंदर से sections has been removed from the tenth syllabus. जो टेंथ का सिलेबस था उसमें से इस चैप्टर को यहाँ से निकाल दिया गया है। The poems have been removed from NCERT text book. जो ये पोएम थी यहाँ पर NCERT टेक्स्ट बुक से निकाल दी गई, जिसका टाइटल था democratic politics part 2। The changes have been made in the CBSE syllabus 2022-23। ये कब रिलीज हुआ था? 21 अप्रैल की ये बात है। तो देखिए जो Faiz verses excluded from class tenth text book in latest CBSE tweak, तो देखिए इसके ऊपर आप देखिए यहाँ पर अखबार की कटिंग है। वी जो यहाँ पे पॉइंट है, we remain strangers even after so many meetings, blood stains remain even after so many rains. तो देखिए ये सब जो है आप देखेंगे यहाँ पर बहुत कुछ इसमें लिखा हुआ है कि ये सब पॉइंट्स यहाँ से निकाले गए हैं। Not enough to shed tears, to suffer anguish, not enough to nurse love in secret, today walk in the public square fettered in chains. For over a decade, CBSE students have read these translated excerpts from two poems in the Urdu by Faiz Ahmad, but अभी उनको यहाँ से निकाल दिया गया है। While the segment on religion, communalism and politics will continue to be a part of the class 10, जो चैप्टर का नाम है देखिए ये यहाँ पर पार्ट रहेगा टेंथ सिलेबस का। Only images on page 46, 48 and 49 पर जो इमेजेस हैं उनको हटाया गया है। These images carry two posters and one cartoon. तो देखिए ये जो आप पोस्टर्स देख पा रहे हैं ये जो आप पोस्टर देख पा रहे हैं ये कार्टून है, आप देखिए कार्टून के the chair is for the CM designate to prove his secular credentials, there will be plenty of rocking. और देखिए यहाँ पर ये वो नज्म है या पोस्टर है जिसको हटाया जा रहा है। हम तो ठहरे अजनबी कितनी मुलाकातों के बाद, खून के धब्बे धुलेंगे कितनी बरसातों के बाद। तो देखिए ये उसका इंग्लिश वर्जन है। ये वो ऐसे तीन पेजेस हैं जो यहाँ से निकाले गए हैं। Topics of impact of globalisation on agriculture from a chapter on food security. Food security जो चैप्टर था उसमें से एक टॉपिक को निकाला गया है, impact of globalisation on agriculture, इसको भी यहाँ से ड्रॉप्ड किया गया है। डेमोक्रे-, क्लास टेंथ की NCERT बुक से ही देखिए डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी, इस चैप्टर को हटा दिया गया है, which deals with social divisions and inequalities on the basis of race and caste across India and the world. यानी भारत और पूरे विश्व में जो भी आप देख सकते हैं डिविजन्स हैं और असमानताएं हैं जो कास्ट, क्रीड, रेसिस बेसिस पे होती हैं, वो ये जो चैप्टर है उससे डील करता था, इसको भी यहाँ पर हटा दिया गया है। Was also dropped from CBSE new syllabus. Chapters such as popular struggle and movements and challenges to democracy were also removed. The chapter title, अब हम बात करते हैं इलेवंथ की हिस्ट्री की, उसमें चैप्टर है central Islamic lands, dropped from CBSE eleventh history, जो क्या डील करता था, rise of Islamic empire in the Afro Asian territories and its implications for economy and society. The chapter talks about the arenas of Islam, its emergence and the rise of caliphate, Khilafat, Khilafat and empire building. तो देखिए इस्लाम का उदय कैसे हुआ, उसका विस्तार कैसे हुआ, उसमें जो खलीफा हुए उनकी क्या कहानी थी और जो एम्पायर बिल्डिंग थी उसके बारे में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर डिटेल में बताया गया था। तो इस चैप्टर को भी यहाँ से निकाल दिया गया है। The dropped chapter of CBSE class twelfth history syllabus titled the Mughal court. देखिए जो चैप्टर का नाम था मुगल कोर्ट, रिकॉन्स्ट्रक्टिंग हिस्ट्रीज थ्रू क्रॉनिकल्स, इसको भी यहाँ पर निकाल दिया गया है। जो क्या है यहाँ पर मुगल कोर्ट्स का जो क्रॉनिकल है उनको वहाँ से डील करता था। This chapter gives insights into the social, religious and cultural history of the Mughals. देखिए सामाजिक, धार्मिक और जो सांस्कृतिक कह सकते हैं यहाँ पर हिस्ट्री थी मुगल काल की, ये चैप्टर उसको डील करता था। इस चैप्टर को भी यहाँ से निकाल दिया गया है। अकॉर्डिंग टू द CBSE, जैसे मैंने आपको बताया, उन्होंने NCERT की रिकमेंडेशंस पर यह किया है, but many teachers have questioned the removal of these chapters from the CBSE syllabus. इन चैप्टर्स को जो निकाला गया है, काफ़ी टीचर्स हैं जो इस बात को यहाँ पर क्वेश्चन कर रहे हैं।
अब CBSE ऐसा क्यों करती है? देखिए CBSE एनुअली करती है, provides curriculum for class nine to twelve containing academic content. जो एकेडमिक कंटेंट होता है उसके रिगार्डिंग अपना करिकुलम प्रोवाइड करती है। Syllabus for examinations with learning outcomes, pedagogical practices and assessment guidelines. तो जो भी देखिए यहाँ पर CBSE है वो हर साल नाइन टू ट्वेल्थ के लिए अपना एकेडमिक कंटेंट देती है, सिलेबस देती है, जो प्रैक्टिस असेसमेंट होता है वो सब वहाँ पे प्रोवाइड करती है annually. Considering the feedback of stakeholders and other prevailing conditions, the board is in favour of conducting the annual scheme of assessment at the end of the academic session. तो देखिए जो भी होगा बाकी इस academic session के बाद में वो क्या करेंगे, इनके असेसमेंट करेंगे। CBSE had removed chapter in the past as well. देखिए आप सभी को पता होगा जब कोरोना का काम चल रहा था तब भी यहाँ पर कुछ चैप्टर्स रिमूव किए गए थे, जिससे जो स्टूडेंट्स हैं उन पर लोड कम पड़े क्योंकि बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे थे। तो in the year 2020 the board had said it will not consider the chapters on federalism, citizenship and nationalism and secularism in the chapter eleventh political science. देखिए ये चैप्टर्स जो हैं निकाल दिए गए थे, federalism, citizenship, nationalism and secularism, और इसका काफ़ी विरोध हुआ था और वापस इन टॉपिक्स को यहाँ पर कह सकते हैं कंट्रोवर्सी के बाद में रिस्टोर किया गया था। अगर आपको CBSE का जो न्यू सिलेबस है वो चेक करना है तो आप C B S E academic dot N I C dot in पर जाकर चेक कर सकते हैं। अब देखिए बात करते हैं हम आलोचना की, क्रिटिसिज्म क्या कहता है। देखिए पहली चीज़ तो सबसे बड़ी ये है कि मार्केट्स में ऑलरेडी बुक्स सर्कुलेशन में हैं, बुक्स मार्केट में आ चुकी हैं, जो पुरानी बुक्स हैं, जो ये टॉपिक्स ये हटाए गए हैं ऑलरेडी उन टॉपिक्स की चल रही हैं, तो बच्चे बुक्स यहाँ पर खरीद भी चुके हैं। ए हिस्ट्री टीचर क्या कहता है, in a secular country like ours it is very important to have in depth knowledge of different religions. देखिए भारत जो है एक डाइवर्स कंट्री है, वहाँ पर हमारे देश में विविधता में एकता पाई जाती है, बहुत ही जाति धर्म हर समुदाय के लोग यहाँ पर रहते हैं और यही हमारी कह सकते हैं सबसे बड़ी खासियत है, विविधता में एकता। तो देखिए हमारे जैसा जो सेकुलर कंट्री है जो किसी भी धर्म को स्पेशल नहीं मानता है, वहाँ पे किसी भी धर्म के बारे में निकालना एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है और हमें सब धर्मों के बारे में, डिफरेंट रिलीजन्स के बारे में एक डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए। अगर हम उसको हटा देंगे तो ये एक अच्छा नहीं होगा। The chapter Central Islamic Lands was a detailed study about Islam from its originals and till now. इस्लाम जहाँ से शुरू होता है और अब तक की उसकी पूरी डिटेल्ड हिस्ट्री है। सिमिलरली जो मुगल वाला चैप्टर है वो कह सकते हैं कि हार्ट है मध्यकालीन भारत के इतिहास का। Removing these two topics is completely irrational. तो इन टॉपिक्स को निकालना कंप्लीटली इरेशनल है। देखिए यहाँ पे भी देखिए, जैसे आप मध्यकालीन भारत की बात करते हैं तो मध्यकालीन भारत जो है आपका देखिए कि 90 से 95% मुगलों से भरा हुआ है। हमारे देश का जो इतिहास है, हम जो NCERT अभी तक यूज़ करते आ रहे हैं, जो भी हम यूज़ करते आ रहे हैं बुक्स, देखिए उनमें 90 टू 95% जो है मुगल, मुगल्स हैं। और मुगल्स कौन थे? मुगल्स थे आक्रमणकारी, इन्वेडर्स थे, वो यहाँ पे आक्रमण करने के उद्देश्य से आए थे। अब 90% इतिहास अगर आपने उन्हीं का भर दिया है तो हमने अपना इतिहास क्या जाना। देखिए हमारा इतिहास मैं मान सकता हूँ कि इस टाइम पीरियड में बहुत ही कम है, इतना इतिहास हमारा नहीं है कि आप उसके लिए पूरी एक बुक बना सको, लेकिन उसी हो सकता है कि उसी उद्देश्य से वो उनका इतिहास भी डाला गया, क्योंकि हमारे जो आधुनिक भारत है उस पर मध्यकालीन भारत का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तो देखिए इस प्रभाव की वजह से भी यहाँ पर मुगलों को डाला गया, लेकिन जो ये है रैशनल नहीं है। मुगलों का इतिहास, मुगलों के बारे में इतनी जानकारी प्रोवाइड की गई है, उसकी 10% भी हमारे जो कह सकते हैं लोकल उस टाइम पे राजा हुआ करते थे उनके बारे में इतनी जानकारी प्रोवाइड नहीं की गई है। तो देखिए इसमें कोई गलत बात नहीं है, इन चीज़ों को यहाँ से रिमूव ना करके उनके बारे में नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए आपको, हर धर्म के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, बट हमें अपने इतिहास को भी जानना उतना ही ज़रूरी है। अनदर हिस्ट्री टीचर वो कहते हैं many topics in the chapters have been excluded are relevant in present times as well. जो कुछ चैप्टर्स निकाले गए हैं वो ऐसे हैं जो आज के टाइम में भी रिलीवेंट हैं। In fact the Mughal court chapter there was a mention of transgender. देखिए वहाँ पर ट्रांसजेंडर के बारे में भी डिस्कशन किया गया है। It gives detail about how they were respected even in those time. देखिए मुगलों के टाइम में भी ट्रांसजेंडर्स जो थे उनकी रेस्पेक्ट की जाती थी, while they are struggling for their rights at present, जबकि वो अभी भी अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं। Instead of that they have included a chapter on economic and revenue policies of the Mughal empire which would not interest student much. देखिए जो इकोनॉमिक और रिवेन्यू पॉलिसीज हैं एक्चुअली मुगल काल की, उनके बारे में स्टूडेंट्स में भी इतना इंटरेस्ट नहीं है और वो ज़्यादा हमारे लिए काम की भी नहीं है। यहाँ पर ए पॉलिटिकल साइंस टीचर वो क्या कहते हैं, the chapter dealing with the cold war. देखिए cold war क्या है, जब वर्ल्ड वार टू खत्म हुआ तो देखिए पूरा विश्व दो ग्रुप में डिवाइड हो गया, अमेरिका की साइड वाला ग्रुप हो गया और रशिया की साइड वाला ग्रुप हो गया। जो अमेरिका की साइड वाला ग्रुप था और रशिया की साइड वाला ग्रुप था, उन दोनों में वार चलता रहा। और देखिए अमेरिका जब कह सकते हैं जब यूएसएसआर था, जो सोवियत संघ था, वो टुकड़ा हुआ, उसका विभाजन हुआ, तो उसके बाद ये शीत युद्ध cold war की समाप्ति हो जाती है। तो देखिए cold war को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन हमने क्या है दोनों में से किसी भी पक्ष के साथ रहना उचित नहीं समझा और हमने जो अपना गुट निरपेक्षता की नीति है, यानी जो हमने अपना नाम है nonalignedmovement है, उसके साथ रहे और हम किसी के भी पूरी तरह से कह सकते हैं कि हम डिपेंडेंट नहीं रहे, किसी के भी हाथों की कठपुतली नहीं रहे। इनडायरेक्टली मैं बोल रहा हूँ, हालांकि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पूरे वर्ल्ड का इफेक्ट यहाँ पर देखने को मिलता है।
The chapter dealing with the cold war was base of the chapter 2, यानी cold war के बाद का जो चैप्टर है द एंड ऑफ बाइपोलरिटी, अगर आप उसमें cold war नहीं पढ़ाएंगे उससे पहले तो ये जो सेकंड चैप्टर है आप उसको पढ़ा ही नहीं सकते हैं। Which deals with the aftermath of the collapse of the Soviet Union, we can not teach the second chapter without skipping the cold war. यानी हम अगर उसको छोड़ देते हैं तो cold war को छोड़ देते हैं तो ये चैप्टर हम पढ़ा ही नहीं सकते हैं। व्हेन अब CBSE वालों से जब डिटेल में बात की गई, इसके बारे में पूछा गया कि भैया ये सब क्या है, तो उनका followed a due process while rationalizing the syllabus. Team of experts have worked on it. We will soon release a detailed statement on how the board has rationalized the syllabus. तो उनका कहना था, देखिए इस पे बहुत लोगों ने, एक्सपर्ट्स ने काम किया है और हम एक डिटेल्ड स्टेटमेंट अपना जारी करेंगे जिसमें बताएंगे कि भाई हमने ये जो निकाला है किस बेसिस पे निकाला, how the board has rationalise the syllabus, इस सिलेबस को कैसे कह सकते हैं रैशनलाइज किया गया है, तो उसके बारे में हम यहाँ पर पूरी तरह से एक डिटेल्ड स्टेटमेंट जारी करेंगे। तो देखिए अभी तो आपके सामने ये है कि ये चैप्टर्स ऐसे थे जो आपके सिलेबस से निकाल दिए गए हैं। और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कोई आप NCERT पढ़ रहे हैं, तो देखिए जितना भी आप NCERT को देखेंगे आप हर बार कुछ ना कुछ में चेंज देखेंगे। तो लेटेस्ट जो वर्जन आएगा NCERT का उसमें ये चैप्टर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो फिलहाल यही आपके लिए है कि जितना ज़्यादा हो सकता है आप टच में रहिए NCERT के, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।